राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है राजस्थानी लोक कथाओं पर आधारित कार्यक्रम हरियाला वन।
बच्चों, ये कहानी तुम्हें राजस्थान के उस पथरीले रेतीले इलाके में ले जा रही है, जहाँ सूखे के बाद भी बड़े खूबसूरत वन्य प्राणी बसते हैं। इस इलाके का नाम है पोखरण। यहाँ बिष्णोइ नाम की जाति के लोग रहते हैं। ये लोग देखने में बड़े सुंदर, लंबे तगड़े और जीव-हत्या के सख्त खिलाफ हैं। ये लोग जीव जंतुओं और प्रकृति की दी हरियाली के सच्चे रक्षक हैं। इनका मानना है, धरती वो सोनारी भांत, जीका वन में हरिया पात, जी में कोयल कूके प्रात, जी में मिर्गा डोले रात। यानी वो धरती सोने जैसी होती है, जहाँ के वनों में हरियाले पत्ते होते हैं, जहाँ सुबह-सुबह कोयल कूकती है और जहाँ रात में हिरण घूमते हैं। तो लो, आप सुनो कहानी। उन दिनों राजस्थान में रेतीले स्थान होने के बावजूद काफी वन थे, जो खूब घने थे। वन थे तो वन्य प्राणी भी थे। लेकिन शिकारियों ने शिकार कर करके कर करके सभी वनों से पशु पक्षियों की संख्या आधी कर दी। हालत ये थी कि शिकारियों के घोड़ों की चाप सुनाई देते ही पूरे जंगल में खलबली मच जाती थी।
भैया, ये क्या जीवन है? इन शिकारियों के भय से तो मैं अपने पंख फैलाकर नाच भी नहीं सकता। अब शेर भैया, तुम ही कोई रास्ता निकालो।
अरे मोर भैया, अगर इनके हाथ में तीर कमान ना हो ना तो मैं इन्हें शिकार करने का मज़ा चखा दूँ। हिम्मत हो तो बिना हथियार लड़े मुझसे।
शे, शेर राजा अगर तुम जैसा शक्तिशाली जीव भी इनके हथियारों से डरता है तो हम हिरनों की क्या बिसात? मैं तो घोड़ों की टाप सुनते ही भाग लेता हूँ। गाँव वालों ने पेड़ काट काट कर जंगल सूने कर दिए हैं। छिपूं तो कहाँ छिपूं?
धीरे धीरे सभी वनों से पशु पक्षियों की संख्या घटने लगी। शिकारी पक्षियों और जानवरों के सर दीवार पर टांगकर बड़े खुश होते। जानवर मारना बड़ी बहादुरी का काम समझा जाता। पहले जंगलों के सारे शेर खत्म हुए, फिर बड़े पक्षी खत्म हो गए और अब और अब शामत थी हिरणों की, चीतलों की, सांभरों की, खरगोशों की, तीतर और बटेरों की। एक दिन जब पोखरण के जंगलों में शिकारियों ने बाकी बचे छह काले हिरणों में से तीन को मार डाला तो जंगल में गहरी उदासी छा गई। पशु पक्षी भय के मारे अपने-अपने घरों में पड़े रोते रहे। अचानक गिलहरी को एक उपाय सूझा। उसने जंगल के प्राणियों की एक सभा बुलाई।
दोस्तों, दोस्तों, शिकारियों का अत्याचार सहते सहते आपको अन्याय सहने की आदत ही हो गई है। आप सब हाथ पर हाथ रखकर अब सिर्फ़ मौत का इंतज़ार करते हैं, जो कि गलत है।
तो तो क्या करें? शिकारियों का मुकाबला करने के लिए हमारे पास हथियार तो है नहीं।
हाँ कहाँ है हथियार?
हाँ हथियार तो है नहीं।
हमारे पास नहीं है।
दोस्तों, एक हथियार है। हम सब चलकर वन देवी की प्रार्थना करते हैं। जब वो प्रकट होंगी तो हम उनसे अपना दुखड़ा कह सुनाएँगे। क्यों?
हाँ ये ठीक रहेगा ये ठीक है।
ठीक है ठीक है ये ठीक रहेगा। बिल्कुल ठीक है। चलो चलो।
बच्चों, गिलहरी की बात सभी पशु पक्षियों को पसंद आई। सबने मिलकर वन-देवी की प्रार्थना की।
वन देवी वन देवी वन देवी।
तभी वन-देवी प्रकट हुई।
तुम सब इतने उदास और परेशान क्यों दिख रहे हो? क्या मेरे वनों में पत्ते नहीं रहे? क्या पेड़ों पर फल नहीं रहे? क्या नदी में पानी नहीं रहा? और तुम पशु पक्षियों की संख्या इतनी कम क्यों दिखाई दे रही है? बाकी सब कहाँ हैं? मोर, क्या बात है? कुछ तो कहो।
पियो पियो, क्या कहूँ वन-देवी, आज तुम्हारे जंगलों में रहना मुश्किल हो गया है। शिकारियों ने अपने तीर कमानों से सारे शेर खत्म कर दिए हैं और अब हिरणों की शामत आई है। गाँव वालों ने आग जलाने के लिए पेड़ काट डाले हैं। हम हम छिपे तो कहाँ छिपे? हमारे पास कोई हथियार नहीं, लड़े तो कैसे लड़े? वन-देवी, हमें कोई ऐसा हथियार दे दो जिससे हम अपनी रक्षा कर सकें।
हम्म, मैं तुम्हारा कष्ट समझती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें कोई हथियार नहीं दूँगी। हथियार के हाथ में आते ही तुम भी जंगली शिकारी हो जाओगे और हिंसा करने लगोगे। हिंसा बुरी चीज़ है, हिंसा से और हिंसा भड़कती है। रहा तुम्हारी रक्षा का प्रश्न, तो इस विषय में मैं गाँव वालों से बात करती हूँ।
जी वन-देवी, हाँ ठीक है।
वन-देवी के ये कहने पर मोर उड़कर सीधा सरपंच के घर गया। उसने बताया कि वन-देवी गाँव वालों से बात करना चाहती हैं। सरपंच गाँव वालों के साथ जंगल पहुँचा।
वन-देवी प्रणाम। अब कहो मैया, हमें क्यों याद किया? हमसे क्या अपराध हुआ मैया?
इस वन के पशु पक्षी तुम लोगों की शिकायत करने आए थे,
अरे, कैसी शिकायत मैया?
यही कि शिकारियों ने उनकी संख्या आधी कर दी है।
अब मैया, हम लोग तो भोजन के लिए कभी-कभार ही शिकार करते हैं, लेकिन बाहर से आने वाले शिकारी तो इनके सिर अपने घरों में सजाने के लिए और खाल को बिछाने के लिए शिकार करते हैं।
जो भी हो, पशु पक्षी भी तुम्हारे जैसे ही जीव हैं। उन्हें मारने का न तुम्हें अधिकार है और न शिकारियों को।
मैया, अपनी बात तो हम कर सकते हैं, परंतु शिकारियों का जिम्मा कैसे लें?
वो भी ले सकते हो, अगर तुम लोग पेड़ों को काट काट कर जंगल खाली ना करो तो जानवर इनमें छिपकर अपनी रक्षा स्वयं कर सकते हैं।
लेकिन मैया आग जलाने के लिए तो पेड़ काटने ही पड़ेंगे।
आज तक तुम लोगों ने इस वन के कितने पेड़ काटे हैं?
कितने पेड़ इसकी तो कोई गिनती ही नहीं है मैया। जब जिसको ज़रूरत होती है पेड़ काट लेता है।
और तुम लोगों ने नए पेड़ कितने लगाए?
नए पेड़ मैया नए पेड़ तो नहीं लगाए।
मूर्ख! कभी तुमने ये भी सोचा है कि अगर इसी तरह पेड़ों की कटाई होती रही और नए पेड़ न लगाए गए तो प्रकृति का ये खजाना खत्म न हो जाएगा?
हाँ मैया इस ओर तो हमारा ध्यान ही नहीं गया।
जानते हो, पेड़ पौधों के खत्म होने से वन्य प्राणियों को तो कष्ट हो ही रहा है, तुम्हें भी बहुत कष्ट होगा।
हमें भी कष्ट होगा मगर वो कैसे मैया?
ये पेड़ ही तो हैं जिनकी जड़ें सारी मिट्टी को बाँध कर रखती हैं।
हैं।
पेड़ न होंगे तो सारी उपजाऊ मिट्टी बारिश में बह जाएगी। तब तुम खेती कैसे करोगे? अनाज कैसे उगाओगे?
मैया कह तो आप ठीक रही हैं। हम गाँव वालों ने सचमुच मूर्खता ही की है। लेकिन आप नाराज़ ना हो, हमें एक दिन की मोहलत दे दीजिए, बस एक दिन की। अब हम मिल बैठकर कोई ना कोई उपाय ज़रूर खोज लेंगे।
ठीक है, एक दिन की मोहलत देती हूँ।
<laughs> धन्यवाद मैया।
बच्चों, रात को गाँव की चौपाल हुई, पूरा गाँव आया।
ऐसे थोड़ी होता है कोई बात थोड़ी होता है।
सरपंच ने सबको वन-देवी का संदेश सुनाया और पूछा, भाइयों, अब इसका क्या उपाय है?
बिल्कुल बात ही नहीं है। अरे वन-देवी भी कमाल करती हैं। लकड़ी काटेंगे नहीं तो चूल्हे में जलाएँगे क्या?
अरे शिकार नहीं करेंगे तो मांस कहाँ से खाएँगे?
और पत्ते नहीं तोड़ेंगे तो हमारे घरेलू जानवर गाय, बकरी, ऊँट क्या खाएँगे?
सरपंच जी, ये बताओ कि जानवरों के पीछे हम भूखे मर जाएँ क्या?
जी। लेकिन भैया वन-देवी की बात पर गौर भी तो करो। वो ये सब हमारे भले के लिए ही तो कह रही हैं।
सरपंच जी सरपंच जी मुझे कुछ कहना है।
अरे भाइयों शांत शांत शांत। बिष्णोइ जाति के सरदार कुछ कहना चाहते हैं। हाँ भैया कहो।
कहो कहो। अ- अगर हमने वनों और पशुओं की रक्षा नहीं की तो हमारी आगे आने वाली पीढ़ी भूखी मर जाएगी। इसलिए आज से हम सब ये प्रतिज्ञा करते हैं कि हमारी जाति आज से मांस नहीं खाएगी और वन के जीवों की रक्षा भी करेगी।
हाँ, नहीं खाएगी।
अगर हम पेड़ काटेंगे तो साथ ही नए पेड़ लगाएँगे भी। हमारे वन निर्भय वन कहलाएँगे।
ठीक कह रहे बिष्णोइ जाति के सरदार बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वाह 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 बहुत अच्छा लगा। हम हम भी ये प्रतिज्ञा करते हैं।
बिष्णोइ जाति के सरदार द्वारा लिए गए वचन की बात जब जंगल में पहुँची तो जैसे खुशी की लहर दौड़ गई। सबने वन-देवी को बहुत धन्यवाद दिया और गिलहरी को खूब प्यार किया। उस रात जंगल में मंगल मना। सबने नाच नाच कर ये गीत गाया।
जंगल में मौज मनावा जी। तुम्हारा जंगल में मौज मनावा जी। राजा हो या सूर शिकारी सबने दूर भगावा जी। राजा हो या सूर शिकारी सबने दूर भगावा जी। मैं तुम्हारा जंगल में मौज मनावा मारा जंगल में।
अभी आप सुन रहे थे राजस्थान की एक लोक कथा हरियाला वन। आलेख रमा पांडे, विषय संयोजन ममता गुप्ता, भाग लेने वाले कलाकार रमा पांडे, दिनेश वर्मा, गीता वर्मा, राधा कृष्ण दत्ता, कविता वैद्य, पवन कौशिक और प्रभुदयाल खट्टर। ध्वन्यांकन सतीश लाडे, निर्माण सहयोग वंदना निगम, निर्माण एवं प्रस्तुति रमेश रानी शर्मा तथा परियोजना निर्देशन डॉक्टर एलजी सुमित्रा।